वेलकम टू डारेक्ट एड्मिशन सेंटर दोस्तो आज मैं आपको इंद्रा गांधी इनुश्टी जो की मिरपूर रिवारी हर्याना में रस्तित है इसके बीएड एमेड एड्मिशन दोय तेज के बारें बताऊंगा तो दोस्तो यदि आप हर्याना से बीएड या नेट करना चाहते हैं या डीलेड करना चाहते हैं तो यह वेडियो आपकी लिए इसे आंत तक देखें ताकि सभी जनकारी आपको प्राप्थ हो चके Het अुर दोस्तों यदि आप हमारे थ्रूं बी एड, एमेड या डी एलेड मेड मिशन लेना चाहते हैं तो आप हमसे हमारे वाट्सअप नंबर 6203012030 जी हाँ 632, 1332 पर वाट्सअप के द्वारा संपर कर सकते हैं हर्याना के किसी भी गोर्मेंट उन्वेस्टी में बी एड, एमेड, डी एलेड में एडमिशन करवा सकते हैं दोस्तों यदि आप हमारे थूँ एडमिशन लेंगे तो आपको non attending की facility, study materials, important questions, previous years के question, practical notes, इत्यादी एनेक सुधाय आपको प्लप्त कराए जाएगी तो आप हमारे थूँ हर्याना के बी एड, एमेड या डी एलेड में एडमिशन ले सकते हैं दोस्तों इंद्रा गांधरी उन्वेस्टी इसको में स्वाट में IGU कहते हैं जो की रेवारी हर्याना दिली NCRM में इस्तित हैं दोस्तों इस कॉलिज की आसता अपना 2013 में हर्याना एस्टेट गवर्मेंट कर द्वार की गई थी यह एक गवर्मेंट उन्वेस्टी है तो आप इसमें B.A.D.I.M.A.D. में इंद्मिशन ले सकते हैं दोस्तों इसमें इंद्मिशन लेने के लिए आप इसमें ऑनलाइन अपलाई 21 अगर्स 23 तक कर सकते हैं और आपका कर्टेडियो मेर्ट लिस्ट 24 अगर्स 23 को पॉब्लिस किया जाएगा दोस्तों इसमें इंटेंस एग्जाम नहीं होता है दोस्तों हर्याना के किसी भी उन्वेस्टी में B.A.D.I.M.A.D. में इंद्मिशन लेने के लिए इंटेंस एग्जाम नहीं होती है आपको मार्स चे बेसिस के अधार पे आपका एड्मिशन एजली हो जाती है यदि आपक को जाएगी दोस्तों गोर्मेंट कोलेज का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब का इसका होगा उसी तरह का सगेंड्र का काशी लिंग का एलाट्मेंट, गव्वर्मेन्ट कोलेज का आठ सिक्टंबर 12енной चिर्फ को होगा और प्रावेट कोलेज का 15 सेप्टंबर 12 मिर्वर्व homepage को और गवर्मेन्ट कोलेज में आप 13 सेप्टंबर 12 तेज तक एडमिशन ले सकते हैं और प्राविट कोलोज में आपका उन्हीं सेप्टम अदा तेज तक दोस्तों गवर्मेंट कोलोज में कीवल नहीं स्टूर्यों का एडमिशन होगा जिसका मार्क्स यूजी यापीजी में एप्रॉक्स 90% के आसपास हो उन्हीं का आपका एड एडमिशन ले ऐसा नहीं कि आप एडमिशन लेकर फज्ज हैं टाइम और मॉनी दोनों ही वेस्ट हो जाए और आपका क्लासेज 14 सेप्टमबर 23 से स्टाट हो जाएगी और दोस्तों मैं आप इसके प्रेस्टेश के बारें बता दूं दोस्तों बीट का गवर्मेंट कोलेज क और यार आपका गवर्मेंट कोलेज में लगेगी और दोस्तों प्राविट कोलेज में आपका 44,000 और प्लस सारे 6,000 यानि 50,500 लगभग लगग यानि आपका दो साल का लगभग एक लाख एक हाजार रुपया होता है स्कोर्स फिस टोटल दोस्तों यदि आप आईजिव में बीट मेंट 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 करवा देंगे इसमें आपको नन अटेंडी की फेसलेटी भी रहेगी एक्जाम फिस एस्टटी मेटल्स का चार्ज जेस अधर सारे सर्विस इंक्लूडिंग करके आपको टोटल केवल 90,000 ही लगेगी 10,000 आपको डिसकाउंट रहे मिलेगा प्लस फीस में प्लस साइस जाहें भी मिलेगी 90,000 के अलावा कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा दोस्तों यदि आप अभी एडमिसन लेते हैं तो यदि आप लेट करेंगे तो आपको फिर 95,000 लगेगी और लेट करेंगे तो आपको 1,000 लगेगी तो दोस्तों यदि आप डिसकाउंट इंड फी में एडमिसन लेना चाहते हैं तो आप हमसे हमारे वाट्सट नमबर 6203012030 दोस्तों इसे संबंदित कोई डाउट हो तो कॉमेंट अवस करें उसका रिपलाई इमिड दिया जाएगा आप हमें वाट्सट भी कर सकते हैं दोस्तों एडमिसन के लिए रिकॉर्ड डॉक्मेंट तता फी का डिटेल्स डिस्क्रिशन बॉक्स में भी दिया हुआ है वहां स करने के बाद आपको कॉलिंग नंबर उपलफ्त करा दिये जाएगा जिस पर आप फानेल बात करके आप हमारे थुरू एडमिसन ले सकते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आओ तो लाइक आवस करें ताता इसे अपने ग्रूपों एवान दोस्तों को भी सिए करें ताकि उन्ह